नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। अब मेंस और प्रीलिम्स के बीच में किसको फोकस देना चाहिए, ये सबसे ज़रूरी सवाल होता है इस टाइम पे स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि अब दिसंबर का महीना आता जा रहा है और प्रीलिम्स के लिए लगभग सिक्स मंथ्स के अप्रॉक्सीमेटली टाइम रह गया। पच्चीस मई को प्रीलिम्स का एग्जाम है। तो इसीलिए ये जो असमंजस की स्थिति है, ये जो डायलेमा रहता है कि कितना टाइम मेंस को दिया जाए, कितना प्रीलिम्स को दिया जाए, उसको रिजॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसको रिजॉल्व करते हैं लॉजिक से और रीज़न से। देखिए, सबसे पहले देखते हैं कि अभी से लेके अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूं तो सिक्स मंथ्स का टाइम है, that is perfectly fine, बिल्कुल सही बात है। लेकिन जब प्रीलिम्स और मेंस के बीच का जो टाइम पीरियड है, जिसके अंदर आपको मेंस ओरिएंटेड सब्जेक्ट्स के अलावा एसे और ऑप्शनल के मल्टीपल टेस्ट देने होंगे, that time is only eighty nine days. Now just imagine, आप प्रीलिम्स क्लियर कर जाते हैं, अभी से सिर्फ प्रीलिम्स की डेडिकेटेड फोकस तैयारी करते हैं, एट आवर्स टेन आवर्स लगा के प्रीलिम्स आपका क्लियर हो जाता है। लेकिन दो चीज़ों में आपको परेशानी आती है। एक, आंसर राइटिंग की आपने प्रैक्टिस कभी की नहीं है, ठीक है। सेकेंडली, आपने मेंस रेलेवेंट जो सब्जेक्ट्स हैं या मेंस ओरिएंटेड जो सब्जेक्ट्स हैं उनको एक भी बार नहीं देखा है। Now some of the subjects can be left for after prelims. Say for example, if I had to choose post independence consolidation और world history, I can leave it for after prelims और उसको क्विकली रिवाइज करके मैं अकॉर्डिंग टू द वेटेज उसको तैयार करके जा सकता हूं पेपर देने। लेकिन ऐसे सब्जेक्ट्स जैसे कि governance, social justice and Indian society, ठीक है, इनको मैं कंप्लीटली प्रीलिम्स के बाद के लिए नहीं छोड़ सकता हूं। उसका कारण इसकी वेटेज, इसका अमाउंट ऑफ सिलेबस और इसमें आंसर राइटिंग की एक स्किल डेवलप करने की रिक्वायरमेंट। इसलिए मुझे ऐसा लगता है स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट्स के लिए जो होलिस्टिक तैयारी कर रहे हैं, सिर्फ प्रीलिम्स के लिए नहीं सोच रहे कि प्रीलिम्स क्लियर हो जाए उसके बाद देखी जाएगी, that never ends well. तो वो 68 डेज का जो टाइम है अगला, यानी 70 दिनों का लगभग टाइम है, 10 हफ्तों का टाइम है, उसको बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज तब कर पाएंगे जब वो कम से कम टू आवर्स जो है, two, two and half hours mains answer writing को दे रहे होंगे। क्योंकि जस्ट इमेजिन कीजिए कि आप अभी आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, आप सडनली जाते हैं प्री के बाद और आपको essay, ethics, optional, GS one two three के कंटेंट भी डेवलप करना है और आंसर्स भी लिखने हैं, और इतना ही नहीं तीन घंटे में थ्री आवर्स के अंदर कैसे आंसर लिखने हैं इसके ऊपर काम करना है। So specifically for those, number one, जो स्टूडेंट्स दो हज़ार पच्चीस में मेंस लिखना चाहते हैं, एंड फॉर those students जो बिल्डिंग ब्लॉक्स बना रहे हैं और दो हज़ार छब्बीस में मेंस लिखना चाहते हैं, उनके लिए डेवलप किया गया है मेरा मेंस मेंटोरशिप प्रोग्राम, जो यहां Sleepy Classes पे हम लोग आपके सामने लेके आए हैं। इसकी बिगिनिंग हो रही है आज से, it is starting from today onwards. इस प्रोग्राम के बारे में डिटेल दे देता हूं, ठीक है। इस प्रोग्राम में सबसे पहले तो ओरिएंटेशन लेक्चर्स होंगे जिसमें आपको basics of answer writing, constituents of good answer, keywords और डायरेक्टिव्स को आइडेंटिफाई करना, ये सब चीजें लेक्चर्स के थ्रू बताई जाएंगी। फिर उसके बाद हर एक सब्जेक्ट का एक सेशन होगा जिसमें कीवर्ड्स, सॉरी सोर्सेज, नोट्स बनाने हैं, नहीं बनाने हैं, किस तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की थीम के ऊपर फोकस करना है, वो सब बताया जाएगा for all the GS subjects 1 2 3 4, और सब्जेक्ट वाइज आपको लेक्चर मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट वीक से यानी 2 दिसंबर से डेली आपको 2 क्वेश्चंस मिलेंगे, 2 क्वेश्चंस जिसका टॉपिक पहले से डिसाइडेड होगा। अब क्योंकि हम 2 क्वेश्चंस कर रहे हैं, ऐसा हो सकता है कि टॉपिक ब्रॉड हो। ब्रॉड होने का मतलब है कि आप इसको दो तरीके से अप्रोच कर सकते हैं। अप्रोच नंबर 1 इज कि आप क्वेश्चन पहले पढ़ ले, सुबह पढ़ ले, उसका कंटेंट तैयार कर ले और शाम को उसका आंसर लिखें। That is also perfectly reasonable, because जब आप आंसर राइटिंग की शुरुआत करते हैं आपसे एक्सपेक्टेड नहीं होगा कि आप बहुत ही फ्लुएंट, बहुत ही अच्छा, बहुत ही परिपक्व आंसर लिखेंगे। इस प्रोग्राम का पर्पस ही यही है कि आप जिस प्रकार से अपने स्टडी करते हो, पढ़ाई करते हो, उसको क्या आंसर में रिफ्लेक्ट कर पाते हो, और अगर नहीं कर पाते हो तो उसके अंदर क्या ड्रॉबैक्स हैं, वो चीजें दूर की जा सके। That I have endeavoured to do with this program. और इसीलिए स्पेसिफिकली इस प्रोग्राम के लिए जो आंसर शीट्स हैं वो भी मैं एवेलुएट करता हूं। इसके अलावा मैं one on one sessions conduct करता हूं स्टूडेंट्स के साथ after a portion of their test have been evaluated, वो अपने आप शेड्यूल कर सकते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंदर आप वन ऑन वन सेशंस मेरे साथ on a regular basis schedule करते हैं, जिसमें आपकी परफॉर्मेंस को मॉनिटर किया जाता है। ये देखा जाता है कि क्या time taken to write the answers, क्या ये रिड्यूस हो रहा है, क्या आपके आंसर्स की क्वालिटी में इजाफा हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। और जो फर्स्ट बैच के बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं उसमें I can proudly say that many students have now after 4 to 5 weeks have now reached a level जहां पे वो एक डिसेंट आंसर लिख सकते हैं in a stipulated period of time. Of course there will be many students जिनसे अभी टाइम मैनेजमेंट का इशू है, बट मैं साथ के साथ उनको गाइड करता रहता हूं उस प्रोग्राम के अंदर। साथ ही साथ इसमें आपको एंड में क्या मिलेगा, फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे। So what you will end up with is you will end up writing 96 answers plus 4 full length test, which approximately comes out to around 170 answers, which is very very good answers under the belt.
इस कंसेप्ट को समझे। अगर आप 150 क्वेश्चंस, 200 क्वेश्चंस लिख लेते हैं लेकिन वो इवैल्यूएट नहीं होते हैं, उसके ऊपर आप कॉन्शियसली काम नहीं करते उसको इंप्रूव करने के लिए, तो that 170 160 questions is just going to, ज्यादा से ज्यादा वो आपकी स्पीड इंप्रूव कर सकता है। लेकिन आपको यदि टॉप रैंकर्स के अंदर आना है, नु-, सुनिश्चित करना है अपनी जगह मेंस के अंदर ही, ताकि इंटरव्यू की अनप्रेडिक्टेबिलिटी आपको नुकसान ना पहुंचा सके, इसके लिए आपको जो वो 170 आंसर्स, 150 आंसर्स आप लिखते हो उसका फीडबैक भी चाहिए, और कैसे स्पेसिफिक क्वेश्चन की डिमांड को एड्रेस करना है वो चीजें आपको यहां पे प्रोवाइड की जाएंगी। तो मुझे लगता है कि अगर अगले 60 दिन तक आप सेल्फ स्टडी भी करते हैं लेकिन मेंस में जरूर इंक्लूड करना और इस शेड्यूल को आप फॉलो कर सकते हो। Even if you do self study, आप क्या कर सकते हो कि ये जो शेड्यूल दिया गया है यहाँ पे, ठीक है, ये हमारे Telegram Group में आपको मिल जाएगा। इस शेड्यूल के तहत आप कुछ क्वेश्चंस पिक कर सकते हो। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही पिक कर लो, चाहे you pick previous year questions from these themes, और वो अटेम्प्ट जरूर करो डेली के दो, ताकि आपकी आंसर राइटिंग का एक बेस बना रहे, एक फाउंडेशन बना रहे। अदरवाइज 89 डेज के अंदर उसे स्टार्ट करना और उसे कंप्लीट करना होलिस्टिकली सही नहीं है, फीजिबल नहीं है, पॉसिबल नहीं है। हाँ, इसमें भी जो शेड्यूल है वो फ्लेक्सिबल है। अगर एक दो दिन आप स्किप कर देते हो मान लो, तो आप 2-3 दिन के बाद लिख सकते हो आंसर। और in this program I guide the students कि कब आपने 2 आंसर इकट्ठे लिखने हैं, कब आपने 4, 6, 10 आंसर इकट्ठे लिखने का टाइम आएगा, वो भी टाइम आएगा। तो कैसे स्टेज वाइज प्रोग्रेस करना है उसके बारे में भी हम डिस्कस करते रहते हैं। एक मेरा आप लोगों से सवाल था जो कि बहुत ही रेलेवेंट मुझे लगता है कि आज के समय में आपके लिए मेरा सवाल है, वो है ये कि अब जो मेंस अ डे के सेशंस होते हैं हमारे यूट्यूब पे, यूट्यूब पे जो हमारे मेंस अ डे के सेशन होते हैं दोपहर 12 बजे, ठीक है, उसमें आप कौन सा सब्जेक्ट के आंसर्स डिस्कस करना चाहते हो? कौन, कोई भी subject apart from polity governance, क्योंकि वो हम कुछ हद तक कवर कर चुके हैं लास्ट फ्यू वीक्स में, ठीक है। Apart from polity governance and let's say, uh, IR also we have covered, इन दोनों यानी GS2 को छोड़ के आप कौन से सब्जेक्ट के आंसर्स चाहते हो कि मैं कवर करूं, मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। तो कमेंट सेक्शन के कमेंट्स के हिसाब से जिसमें सबसे ज्यादा नंबर होगा उसको मैं अब डिस्कस करूंगा अपने कल से जो मेंस अ डे के वीडियोस आएंगे उसके अंदर। So please think about how you have to plan your 68 days, है ना, 70 डेज। अगर आप चाहते हैं कि आपको मैं गाइड करूं स्पेसिफिकली तो आप नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है, we can connect over the call as well, free of cost भी कनेक्ट कर सकते हैं, है, है ना, कोई इशू नहीं है उसमें।
बट एक स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम की हर किसी को आवश्यकता होती है, ज़रूरत होती है, और बाद में ये बेनिफिट देंगे। ये जो 170 आंसर आपने लिखे होंगे ये डेफिनेटली बेनिफिट देंगे जब आप प्रीलिम्स क्लियर कर देंगे। After 31 January I don't suggest anyone to do mains related stuff any more. खत्म कर दो मेंस का सिलसिला और फरवरी से लग जाओ प्रीलिम्स की होलिस्टिक तैयारी में, ठीक है। तो रियलिस्टिकली बात करें तो अभी आपको बैलेंस करना है between prelims and mains preparation. तो आप दिन के दो घंटे कम से कम, डेढ़ से दो घंटा आंसर राइटिंग को और उसकी एनालिसिस को दे सकते हो वेरी कंफर्टेबली। स्पेसिफिकली अगर आप फुल टाइम प्रिपरेशन करते हो, अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल हो तो वीकेंड्स पे आप फोर आवर्स जो है वो दे सकते हो मेंस आंसर राइटिंग को। इसी के साथ आज का मैं सेशन, ये डिस्कशन समाप्त करता हूं। कमेंट सेक्शन में मुझे सब्जेक्ट का नाम जरूर बता दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।